दोस्तों गाय समस्त संसार की माता सुरूप है गाय में ही सभी देवी देवताव का निवास है गाय की सिवा करने से समस्त संसार की सिवा का फुन्यम मिलता है अगर कोई मनुष्य गव की सेवा करता है तो उसके सभी जन्मों की पाप कर्म नश्ट हो जाते है और उसे अक्षय पुन्य की प्राप्ति होती है हमारे पुरानों की अनुसार गाय मा कामधिनु का रूप है कामधिनु माता सभी मनों कामनाओं को पूर्ण करने वाली है इनकी पूजा करने से समस्त देवी देवताओं की पूजा का पुन्य मिलता है इसलिए आज हम आपको बताने जा रहे हैं गव माता की क्रपा पाने के लिए मनुष्य को उन्हें कौन सा फन रोज खिलाना चाहिए जो मा कामधिनु को अत्यंत प्रिय है गव माता के सिंगों के अगरभाग में साक्षा जनारदन विश्णु सुरुप भगवान वेद्वयास रमन करते हैं इसलिए जब आपके द्वार पर कोई गव आये तो उसके माथे पर सर लगा कर उन्हें नमन करना चाहिए गव माता के सिंगों की जड़ में दिवी पारवती और सिंगों के मद्दे भागों में भगवान सदाश्री विराजमान रहते हैं इसलिए गव माता की सिंगों के जड में कुम कुम लगा कर मापार्वती के आराधना करनी चाहिए और सिंगों की मद्दे में इबित लगा कर महादेव की पूजा करनी चाहिए। गवमाता की मस्तक में ब्रह्मदेव, कंदे में ब्रहस्पती, ललाट में भगवान शंकर, कानों में अश्विनी कुमार, नेतर में सुर्या और चंद्रमा रहते हैं। इस प्रकार से गाय की सेवा करने से आपको सभी का आशिरुवात प्राप्तो होता है। गवमाता की दातों में समस्त रुशिगन, जीब में मा सरसोती तता वक्षस्थल में इवं पिंडलियों में सारे देवता निवास करते हैं। पीट में यमराज, अपार देव में संपूर्ण तिर्थ एवं गो मुत्र में साक्षाद गंगाजी विरास्ती है। इस प्रकार से गाय के शरी में समस्त देवी देवताव का निवास है। गाय को पानी से नहला कर उन्हें रोटी खिलानी चाहिए। पुरानों की अनुसार गाय को प्रती दिन केला खिलाने से बड़ा ही पुन्य मिलता है। केला भगवान विश्नु का अतिप्रिय फल है। इसे गो माता को खिलाने से विक्ति के जीवन से दुख, दारिद्र, कलेश, दुर होते है। इसलिए द्वार पर आई गाय को रोज केला अवश्य परिशानिया समाप्त हो जाएंगी और धन की व्रद्धी होगी। इसलिए अगर आपकी भी द्वार पर कोई गाय आती है तो उसे मार कर बिल्कुल भी ना भगाये। द्वार पर आई गो माता की पूजा करे। उन्हें रोटी अवश्य खिलाए और अगर हो सके तो रोज के धनुकी ग्रपा मनुष्य को प्राप्त होती है और मनुष्य जीवन में कभी भी आर्थिक और मान्सीक परिशानिका सामना नहीं करता। धनिवाद।